धोनी के चेले ने शाहरुख खान के सबसे महँगे खिलाड़ी की कर दी पिटाई 25 करोड़ प्लेयर पर भारी पड़ा 20 लाख का गेंदबाज कोलकाता की शर्मनाक हार। जिसके बूते उछल रहे थे शाहरुख खान, उसी ने कटवा दी नाक, बादशाह खान को ठग लिया। रिंकू सिंह के बल्ले में भी लगी जंग तो ना नरेन चल पाए, न काम आया रसील का मसल। अय्यर भी भूल गए बैटिंग तो रिंकू छक्के मारना भूले, वो पाँच वजह जिसने लिख डाली कोलकाता के हार की कहानी। कोलकाता के लिए इससे शर्मनाक और क्या बात हो सकती थी कि जिस गेंदबाज पर उसे गुमान था, जिसे खरीदने के लिए शाहरुख खान के 25 करोड़ 75 लाख रुपए पानी की तरह लुटा दिए गए, उसी गेंदबाज को 20 लाख के प्लेयर ने ऐसे कुटाई की कि वो गेंदबाजी भूल गया। आज तो पता ही नहीं कोलकाता को हो क्या गया था। ना बल्लेबाजी में पहले वाली रंगत नज़र आई, ना गेंदबाजी और फील्डिंग में। शाहरुख खान तो ऐसा लगा जैसे ठग लिए गए हों, और ठगने वाला कोई और नहीं बल्कि गौतम गंभीर और मिचेल स्टार्क निकले। मिचेल स्टार्क ने अभी तक इस ipl में अठहत्तर गेंदें फेंकी और विकेट लिए सिर्फ़ दो। तो ये हाल रहा 25 करोड़ के गेंदबाज का। मिचेल स्टार्क ने आज के मैच में भी तीन ओवर फेंके और उनतीस रन दे दिया, यानी करीब 10 की इकॉनमी से रन लुटाए, जो सीधा सीधा कहानी बता रहा था कि ये गेंदबाज किसी काम का नहीं बचा। दूसरी तरफ़ चेन्नई सुपर किंग्स ने दो मैच में हार के बाद ज़बरदस्त वापसी की। आज तो धोनी खुद मोर्चा संभाल चुके थे, क्योंकि दो मैच हारने के बाद पॉइंट टेबल में टीम लगातार नीचे पिछड़ती जा रही थी। ipl 2024 के बाईसवें मैच में चेन्नई सुपर किंग्स ने कोलकाता नाइट राइडर्स को सात विकेट से हरा दिया। कोलकाता ने पहले बल्लेबाजी करते हुए एक रन बनाए थे। जवाब में चेन्नई की टीम ने लक्ष्य को सत्रह दशमलव चार ओवर में ही हासिल कर लिया। चेन्नई की जीत के हीरो रविंद्र जडेजा रहे और इसके साथ साथ तुषार देशपांडे। रविंद्र जडेजा ने महज अट्ठारह रन देकर तीन विकेट लिए, जबकि तुषार देशपांडे ने भी तीन विकेट हासिल किए। बल्लेबाजी में कप्तान ऋतुराज गायकवाड़ ने अट्ठावन गेंदों में नाबाद सड़सठ रन की पारी खेली। शिवम दुबे ने अट्ठारह गेंदों में अट्ठाईस रन बनाए। डैरल मिचेल ने पच्चीस रन बनाए। कोलकाता नाइट राइडर्स ने लगातार तीन मैच जीतकर पॉइंट टेबल में अपना दबदबा बनाया हुआ था, लेकिन चेन्नई सुपर किंग्स ने उसे टूर्नामेंट में पहली हार दी। कोलकाता की टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए बड़ा स्कोर खड़ा नहीं कर पाई। फिल साल्ट पहली गेंद पर निपट गए। सुनील नरेन ने 27 और अंगकृष रघुवंशी ने 24 रन की पारी खेल कोलकाता को संभाला, लेकिन ये दोनों खिलाड़ी एक ही ओवर में जडेजा का शिकार बने, जिसके बाद कोलकाता की हालत खराब हो गई। वेंकटेश अय्यर तीन, रमनदीप सिंह तेरह रन बना पाए। रिंकू सिंह का बल्ला भी नहीं चल पाया और चौदह गेंदों में नौ रन ही बना पाए। आंद्रे रसेल ने भी 10 गेंदों में 10 रन ही बनाए। कोलकाता की हार की सबसे बड़ी वजह चेपॉक की पिच रही। चेन्नई के कप्तान ऋतुराज गायकवाड़ ने टॉस जीतकर पहले फील्डिंग चुनी। धोनी ने जो उन्हें सिखाया था वो सब कुछ काम आ गया। पहली पारी में गेंद पिच पर फंस रही थी, जिसका फ़ायदा चेन्नई के गेंदबाजों ने उठा लिया। नतीजा कि KKr के स्ट्रोक प्लेयर खुलकर नहीं खेल पाए। कोलकाता ने अपने बैटिंग ऑर्डर में भी काफ़ी गलतियाँ की। आंद्रे रसेल तब क्रीज पर आए जब महज 20 गेंदें बाकी थी और इसलिए उन्हें पिच पर जमने का वक्त नहीं मिला। भले ही कोलकाता की टीम मैच हार गई, लेकिन पॉइंट टेबल में उसे कोई नुकसान नहीं पहुँचा है। कोलकाता की टीम चार मैचों में तीन।